ठंड के मौसम में जहां एक तरफ सीजनल फ्लावर्स की बहार आती है, वहीं कुछ permanent plants भी इस समय अपने सुंदरता के शिखर पे होते हैं। इस समय ये प्लांट्स बहुत अच्छे से ब्लूमिंग करता है।
फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ ऐसे permanent plants को शेयर कर रही हूँ जो इस ठंड के मौसम में और आने वाले वसंत ऋतु में बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है।
ये सारे ही पौधे permanent plants है, यानी ये सालों साल आपके बागान में टिके रहेंगे।
Hello friends, welcome to garden knowledge hub. Friends, अगर आप आज पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल बटन को प्रेस कर दे ताकि आने वाले हर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।
सबसे पहला जो प्लांट मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये है कैला लिली। ये देखिए बहुत सारे रंगों में आता है और देखने में बेहद खूबसूरत दिखता है। और इस समय आप देख सकते हैं इसके प्लांट ऐसे फ्लावर के साथ खरीदने को मिल रहा है। थोड़ा सा कॉस्टली है, कहीं 400 से 600 650 तक इसका कॉस्ट रहता है। कंद यानी राइजोम से भी इसको आप तैयार कर सकते हैं, लेकिन अभी आप ऐसे फूलों के साथ पौधा खरीद सकते हैं। अगला जो पौधा है ये है पॉइंसेटिया। पॉइंसेटिया में आप देख सकते हैं इसके जो फूल है लाल रंगों के है। असल में ये इसके फूल नहीं होता, ये इसके पत्तियां होती है। फूल जो है वो बीच में छोटे-छोटे है, जो कि बहुत प्रोमिनेंट नहीं होता है। ये इसके जो आप देख सकते हैं रंग बिरंगे पत्ते, आजकल इसके कई कलर्स के ये पत्ते आने लगे हैं, कहीं पिंक तो कहीं शेडेड। तो इसको भी आप ले सकते हैं। ये प्लांट आपको जो हाइब्रिड वाली होती है वो भी 200 से 250 में मिलता है और जो देसी वाला होता है वो 100 से 150 में आपको मिल जाता है फ्रेंड्स। अगला पौधा एंथुरियम है। इसके फूलों के साथ साथ इसकी जो फॉइलेज है ये भी बहुत सुंदर है। बहुत ही लॉन्ग लास्टिंग इसके फ्लावर्स होते हैं और नो केयरिंग वाली प्लांट हम बोल सकते हैं। इसको आपको ब्राइट लाइट में फ्रेंड्स रखना है और एक ये शुभ पौधा माना जाता है, तो इसको भी आप इस समय खरीद सकते हैं। दोस्तों, अगला प्लांट गुलाब है। हर कोई अपने घर में गुलाब का पौधा पसंद करता है। केयरिंग थोड़ा टफ रहता है गुलाब में और इस सीजन में आपको कई वैरायटीज के गुलाब देखने को मिलेगा, कई कलर्स के गुलाब देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड्स, इन इस समय आप गुलाब को जरूर अपने गार्डन में ऐड करें। और गुलाब का पौधा जो है वो वसंत तक बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है। ऐसे तो पूरे साल भर ही फ्लावरिंग करता है, लेकिन ये ठंड के मौसम में और वसंत ऋतु तक ये बहुत अच्छे इसका ग्रोथ होता है और फ्लावरिंग भी जबरदस्त होता है। दोस्तों, अगला जो पेरिनियल प्लांट है वो है जरबेरा। जरबेरा में भी आजकल जो हाइब्रिड वैरायटी आने लगे हैं, थोड़ा शॉर्ट हाइट के प्लांट्स और फूल भी लॉन्ग लास्टिंग होता है, कई कलर्स के इसके फ्लावर्स आते हैं। ये भी प्लांट थोड़ा सा महंगा रहता है। जो हाइब्रिड वैरायटी होता है वो दो सौ ढाई सौ में आपको मिलता है गमले के साथ फ्रेंड्स, और जो देसी वाला वैरायटी होता है वो सेवेंटी टू एटी रुपीज में आपको मिल जाते हैं। ये प्लांट भी आपके यहाँ सालों साल टिक जाएंगे और इसके ग्रोथ भी साइड से होते रहती है, अपने आप मल्टीप्लाई होते जाती है।
दोस्तों, अगला जो खूबसूरत और टिकाऊ लॉन्ग लास्टिंग प्लांट, इसके फूल बहुत दिन तक चलता है, ये है कैलंचो। इसके देखिए, ये जो देसी वैरायटी है ये भी बहुत अच्छे से चलता है। जो हाइब्रिड वैरायटी है इसमें कई कलर्स आपको मिलते हैं और ये कटिंग से बहुत आसानी से आप इसके नए पौधे भी तैयार करते हैं। शेड लविंग प्लांट भी है, कम पानी की रिक्वायरमेंट होती है और इसको आप अभी खरीद के ला सकते हैं। ये हाइब्रिड वाली जो वैरायटी है ये डेढ़ सौ रुपए में आपको मिल जाते हैं। अगला बेहद खूबसूरत सा फूल गुलाब जैसा एकदम दिखता है, ये है एजेलिया। ये भी एक परमानेंट प्लांट है और इनडायरेक्ट लाइट में ये बहुत अच्छा से करता है। बहुत ज्यादा धूप इसे पसंद नहीं है, ऑर्गेनिक सॉइल इसे बेहद पसंद है फ्रेंड। बेगोनिया के प्लांट एक सकुलेंट प्लांट है और विंटर में इसमें फ्लावरिंग होती है। छोटे-छोटे फूल आप देख सकते हैं, बेहद खूबसूरत दिखता है। कटिंग से ही आसानी से प्रोपागेट हो जाती है और आजकल नर्सरी में आपको इसके बहुत सारे वैरायटीज मिलेंगे फ्रेंड्स। सिर्फ थर्टी टू फिफ्टी रुपीज में इसका एक प्लांट आपको मिल जाते हैं। अगला पौधा ये पेंटास है। पेंटास में रंग बिरंगे कलर्स आते हैं और ये भी फ्रेंड्स सिक्सटी सेवेंटी रुपीज में मिल जाते हैं। कटिंग से ये बहुत आसानी से प्रोपागेट हो जाती है। दोस्तों, अगला प्लांट जो कि बहुत रेयर मिलता है और बेहद खूबसूरत वैरायटीज आते हैं इनके, ये देखिए ये है ऑर्किड। साढ़े तीन सौ से इसका प्राइसिंग शुरू होती है और इसको लगाने के लिए खास मिट्टी की भी जरूरत नहीं पड़ती। कोकोपीट में ये बहुत अच्छे से चलता है और बहुत कम पानी की रिक्वायरमेंट होती है फ्रेंड्स। दोस्तों, अगला जो प्लांट है एक एयर प्यूरिफाइंग प्लांट है, ये है पीस लिली। ये भी लगाना बहुत शुभ माना जाता है। सफेद रंग के इसके फूल आते हैं, बेहद खूबसूरत सा फूल। इस समय आप इसको अपने घर में शामिल कर सकते हैं और ये वसंत तक बहुत अच्छा इसमें फ्लावरिंग होता है। इस समय भी बहुत जगह अभी ये बहुत अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है। अगला जो फूल एक हार्डी प्लांट होता है इसका, ये है बोगनविलिया। आजकल नर्सरी में इसके बहुत प्लांट्स, बहुत शेड्स के कलर्स आपको मिल जाएंगे और कटिंग से बहुत अच्छे से ये ग्रो हो जाती है। इस समय आपको बहुत सस्ते में नर्सरी में प्लांट्स मिलेंगे, तो इसको भी आप फ्रेंड्स लगा सकते हैं। एक परमानेंट प्लांट होता है। ये जो प्लांट आप देख रहे हैं ये मेरा कटिंग से लगाया हुआ प्लांट है जो इस समय बहुत अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है। फ्रेंड्स, इस समय हाइब्रिड गुड़हल के प्लांट्स बहुत अच्छे से मिल रहा है नर्सरीज में और रेट्स भी बहुत आपको इस समय सही मिलेंगे नर्सरी में। एक से बढ़कर एक खिले हुए फूलों के पौधे आपको मिलने वाले हैं और ये सारे सेवेंटी टू हंड्रेड फिफ्टी में आपको अलग-अलग साइज के प्लांट्स मिलते हैं फ्रेंड्स। बहुत अच्छे से खिलता है, ये एक परमानेंट प्लांट्स होता है, सालों साल आपके बगान में टिके रहेंगे। ये देखिए मेरे बगान में भी बहुत अच्छे से फ्लावरिंग हो रहा है इस समय। दोस्तों, जितने भी आज के प्लांट्स शेयर किया गया है सारे परमानेंट है। एक बार आप पैसा खर्चा करेंगे तो सालों साल ये आपके गार्डन में बने रहेंगे, फूल देते रहेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो जरूर लाइक करें, कमेंट करें और फ्रेंड्स इसी तरह चैनल के साथ बने रहिए। Thank you for watching. Happy gardening friends.